Hello friends, welcome to my channel fact about world. आज हम बात करेंगे Mona Lisa के बारे में। Mona Lisa एक फ़ेमस पेंटिंग है और दुनिया की सबसे ज़्यादा महँगी भी। Mona Lisa पेंटिंग को लियोनार्डो दा विंची ने बनाया था। लियोनार्डो दा विंची एक पेंटर के साथ साथ एक राइटर और साइंटिस्ट भी थे। Mona Lisa का इटली में मतलब होता है माई लेडी। 1951 में एक व्यक्ति ने Mona Lisa की पेंटिंग पर एक पत्थर फेंक दिया था, जिससे Mona Lisa की बाएँ हाथ की कोहनी पर स्क्रैच आ गया था। इसके बाद इस पेंटिंग को एक म्यूज़ियम में रखा गया। इस म्यूज़ियम में Mona Lisa की पेंटिंग के लिए एक अलग कमरा बनवाया गया था, जो 50 करोड़ में बना था और और इस रूम को बुलेट प्रूफ कांच से बनवाया गया था। 21 अगस्त 1911 को ये पेंटिंग म्यूज़ियम से चोरी हो गई थी, लेकिन हैरानी की बात यह है कि 10 साल बाद ये पेंटिंग फिर वहाँ आ गई। कहा जाता है कि Mona Lisa एक प्रेग्नेंट औरत की पेंटिंग है या उसने अभी-अभी किसी बच्चे को जन्म दिया है। इसका कारण है उसके पहने हुए कपड़े। यह तो आज तक पता नहीं चला कि Mona Lisa की पेंटिंग में वह औरत कौन है, लेकिन लेकिन कहा जाता है कि वो औरत लियोनार्डो दा विंची की दोस्त की पत्नी है, क्योंकि जब लियोनार्डो दा विंची इस पेंटिंग को बना रहे थे तब उनके दोस्त ने अपनी दूसरी बेटी के जन्मदिन के लिए अपनी पत्नी जिया क्रोडो की पेंटिंग बनवाने के लिए की पेंटिंग बनवाने के लिए उन्होंने लियोनार्डो को पत्र लिखा था। लियोनार्डो दा विंची ने अपनी पेंटिंग में ला रिस्पास्तो सी त्रोवा क्यूई लिखा था, जो इटालियन भाषा में था। इसका हिंदी में अर्थ होता है उत्तर यहाँ है, द आंसर इज़ हेयर. जब हम Mona Lisa की पेंटिंग को एक मिरर में देखते हैं तो हमें दोनों पेंटिंग के बीच में एक एलियन बनता हुआ नज़र आता है और ये एलियन वहीं बनता है जहाँ लियोनार्डो ने लिखा था उत्तर यहीं है। Mona Lisa की पेंटिंग की आँखें भी बहुत ही रहस्यमयी है। लियोनार्डो दा विंची ने Mona Lisa की बाएँ आँख में एस और दाईं आँख में एल लिखा है और पेंटिंग में पीछे जो पुल बना हुआ है उसके नीचे बहत्तर लिखा है। Mona Lisa की पेंटिंग को देखने के बाद कुछ लोगों ने उसकी सुंदरता के लिए आत्महत्या कर ली। लोगों को Mona Lisa की पेंटिंग बहुत ही खूबसूरत नज़र आई।
Mona Lisa की आँखें भी एक रहस्यमयी है, जैसे कि Mona Lisa की आँखों को देखने से ऐसा लगता है हमें ही देख रही हो। लियोनार्डो ने Mona Lisa की आँखों को ऐसा बनाया है जिससे ये इफ़ेक्ट होता है कि वो हमें ही देख रही है। चाहे आप पेंटिंग के एकदम सामने खड़े हो या बगल में जाके खड़े हो जाओ, आपको लगेगा Mona Lisa की आँखें सिर्फ आपको देख रही हैं। Mona Lisa की होठों से ये नहीं पता चलता कि वो खुश है या दुखी। जब हम उसे दूर से देखते हैं तो वो हमें खुश लगती है, पर जब हम उसके पास जाकर देखते हैं तो वो हमें दुखी लगने लगती है। लियोनार्डो दा विंची ने 12 से 13 साल के बीच में इस पेंटिंग को पूरा किया था, जिसमें से चार साल उसे सिर्फ Mona Lisa के होंठ बनाने में लग गए थे। तो ये थी लियोनार्डो दा विंची की एक फेमस पेंटिंग Mona Lisa. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो subscribe करें और हम अपने अगले वीडियो में कुछ और रोचक चीज़ों के बारे में बात करेंगे।